यदि आपको trendline नहीं draw करना आता है तो चलिए इस video में आपको समझाता हूं कि आप कैसे draw करोगे। जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पर देख रहे हो, देखो आप किसी भी ब्रोकर का चार्ट ओपन करो या तो आप tradingview का वेबसाइट ओपन करोगे तो सेम जो है इंटरफेस ऐसा ही दिखाई देता है। देखो सबसे पहले तो देखो जब भी हम trendline draw करते समय क्या देखना पड़ता है कि हमें पॉइंट्स देखना पड़ता है कि कहां पर पॉइंट्स मिल रहा है। जैसे कि हमारा मार्केट है, अब हमारा मार्केट थोड़ा ऊपर जा रहा है, फिर मार्केट थोड़ा नीचे आ रहा है, फिर थोड़ा ऊपर जा रहा है, फिर मार्केट थोड़ा नीचे आ रहा है, फिर थोड़ा ऊपर जा रहा है, फिर मार्केट नीचे आ रहा है, फिर थोड़ा ऊपर जा रहा है। तो अब हमें यहां पर ये जो मार्केट हमारा चल रहा है यहां पर हमें पॉइंट्स देखना है कि पॉइंट्स कहां कहां मिल रहा है। जैसे कि एक पॉइंट हमारा यहां पर मिल रहा है, दूसरा यहां पर मिल रहा है, तीसरा यहां पर मिल रहा है, चौथा यहां पर मिल रहा है। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, एक trendline draw करना पड़ेगा। trendline draw करने के लिए हमें कैसी, देखो trendline draw करने के लिए जो टूल्स होते हैं ना वो आपको यहां पर लेफ्ट साइड कॉर्नर में आपको सब कुछ दिखाई देगा। अब आपको यहां पर कौन सा trendline draw करना है यहां पर से आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे कि मुझे यहां पर ये वाला draw करना है तो ये trendline हमें draw करना है क्योंकि हमारा टेढ़ा थोड़ा जा रहा है मार्केट, तो इसलिए हम ये वाली trendline draw करेंगे, हम इसको trendline बोलते हैं। अब उसके बाद में यहां पर हमें क्या करना पड़ेगा, यहां पर ले आकर फिर उसके बाद में हमें कुछ इस टाइम में trendline को draw कर देना पड़ेगा। जैसे कि देखो अब इस trendline पर हमारा टचेज जो है मिल रहा है। बेसिकली trendline का मतलब यह है कि यदि आपने trendline draw किया है तो अब हमें यहां पर ब्रेकआउट कहां होने वाला है, ब्रेक डाउन कहां होने वाला है, ये पता चलता है। आपको समझ में आ गया होगा। तो ये अभी आपको आसान लग रहा है लेकिन इतना आसान नहीं होता। जो मैंने यहां पर draw किया है ये मैंने एग्जाम्पल के लिए बताया ना, कुछ इस टाइम में हमारा trendline होता है। चलो अब उसके बाद में हम अपने मार्केट में जो हमारा चार्ट है हम वहां पर देखते हैं कि भाई trendline हम कैसे draw करेंगे। देखो जब भी आप trendline draw करो ना तो आपके चार्ट में जो है ये वाला कैंडल्स दिखाई दे तभी आप trendline draw करो ताकि आपको इजीली तरीके से पता चले। नहीं तो कई लोगों में होता है कि ये वाला, जैसे कि देखेंगे यहाँ टाइम चल रहा है, टाइम के बगल में देखेंगे यहाँ पर कैंडल दिखाई दे रहा है, फिर उसके बाद में यहाँ पर एक लाइन का ऑप्शन आता है तो उनके में ये लाइन्स होता है, तो इस लाइन से हमें नहीं पता चलता। ये लाइन से आप जो है trendline मत draw करना। आप जब भी draw करना तो आप जो है ये वाला जो देख रहे हो, आप जो है ये जो पहले आपका कैंडल था उस कैंडल पे trendline draw करना, ये वाली जो कैंडल है। अब देखो जैसे कि हमें ढूंढना है कि यहाँ पर ज्यादातर टचेस कहां पर मिल रहे हैं। जैसे कि देखो एक ये टचेस हमारा मिल रहा है यहाँ पर। अब हमें कैसी trendline draw करना पड़ेगा, यहाँ पर देखिए जैसे कि हमें ये वाली trendline जो है हमने पहले ही आपको बताया था, ये वाली trendline हमें सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर देखोगे मेरा टचेस जो है यहाँ पर ज्यादातर मिल रहे हैं, ये देखो ये वाला टचेस। अब देखो यहां पर देखोगे तो एक टच हमारा यहां पर हो गया, एक मिनट दिखाता हूं ना। अब देखो एक टच हमारा यहां पर हो गया, दूसरा यहां पर हो गया, तीसरा यहां पर हो गया। देखो trendline draw करते वक्त आपको सबसे पहले यह ध्यान में रखना है कि आप कितने फ्रेम पर, मतलब कितने टाइम फ्रेम पर आप trendline draw कर रहे हो। जैसे कि मैं यहां पर एक मिनट के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूँ तो एक मिनट में यहाँ पर देखूंगा। और देखो मैं निफ्टी फिफ्टी में ड्रॉ कर रहा हूँ, यदि आपको स्टॉक सेलेक्ट करना है तो स्टॉक में किसी भी स्टॉक में आपको trendline draw करना है तो वो भी आप इजीली तरीके से कर सकते हो। यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर जाने के बाद में अपना जो भी स्टॉक में trendline draw करना चाहते हो वो यहाँ पर से क्लिक करके आप सेलेक्ट करके ड्रॉ कर सकते हो। जैसे कि देखो अब मेरा यहाँ पर trendline draw हुआ। अब यहाँ पर हमें यही बता रहा है कि मार्केट कहाँ पर ब्रेक ब्रेक डाउन हो रहा है, ब्रेक ब्रेकआउट हो रहा है। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा मार्केट कुछ इस टाइप में आया, फिर इस trendline को टच किया, फिर इस trendline को टच किया और फिर इस trendline को टच किया। इस trendline को टच करने के बाद में ऊपर ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद में फिर से रिटेस्ट किया, रिटेस्ट करने के बाद में मार्केट हमारा अच्छा खासा रैली कर गया। यही होता है। देखो trendline में जो हमारा नीचे trendline होती है, जैसे कि कुछ इस टाइप में ये हमारा जो trendline होता है ये वाला, ये trendline जो होता है ये हमारा जो है सपोर्ट का काम करती है और ये वाला trendline जो होता है हमारा ये रेजिस्टेंस का काम करती है। जैसे कि ऊपर वाला हमारा रेजिस्टेंस हो जाता है और नीचे वाला हमारा सपोर्ट हो जाता है। अगर ठीक उसी तरीके से एक और नीचे हमारा trendline आ जाएगा कुछ इस टाइप में, तो अब क्या होगा कि मार्केट जो है यहां पर अब नीचे वाला सपोर्ट हो गया, ये वाला सपोर्ट वन हो गया, अब उसके बाद में ये वाला रेजिस्टेंस वन हो गया, अब ये वाला रेजिस्टेंस टू हो गया, दो रेजिस्टेंस क्योंकि हमने यहां पर ड्रॉ किया है। अब मार्केट तो क्या होता है ना कि देखो बेसिकली सबसे पहले तो ये समझो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस हम या किस लिए और trendline किस लिए हम ड्रॉ करते हैं। जैसे कि ये हमारा trendline एक ड्रॉ है, फिर उसके बाद में एक trendline draw है, यहां पर देखिए। अब यहां पर हम trendline इसलिए ड्रॉ करते हैं कि ताकि हमें मार्केट में जो ब्रेकआउट आ रहा है और ब्रेकडाउन आ रहा है वो हमें पता चल जाए। कई कई बार क्या होता है कि मार्केट जो है अपने सपोर्ट से चलता है, फिर उसके बाद में रेजिस्टेंस पर टच करता है, फिर सपोर्ट पर आता है, फिर रेजिस्टेंस में टच करता है, फिर, फिर उसके बाद में सपोर्ट में आता है, फिर रेजिस्टेंस को टच करता है। तो देखो ऐसे में क्या है कि हमें ये जो अंदर में चल रहा है, मतलब कि यहां पर जो हमारा ये मार्केट जो चल रहा है ना, ये साइडवेज चल रहा है। अब मार्केट हमारा कब मूवमेंट ज्यादा देगा, जब हमारा ये ब्रेकआउट जो है देगा मार्केट, जब हमारा कुछ इस टाइप में ब्रेकआउट मार्केट देगा, तब हमारा मार्केट जो है बहुत ही तेजी तरीके से फास्ट मोमेंटम करेगा। तो यही पहचानने के लिए हम यहां पर trend line support resistance draw करते हैं। ये आपको पता चल गया, तो मैंने यहां पर trendline भी ड्रॉ करके दिखा दिया। अब देखो एक trendline हमारा यहां पर है, अब हमें एक हॉरिजॉन्टल trendline भी होता है। trendline जरूरी नहीं है कि हमारा थोड़ा थोड़ा टच को सपोर्ट करे, थोड़ा नहीं भी मतलब टच करेगा तो तब पर भी चलता है। अब दूसरी जो है हॉरिजॉन्टल लाइन को हम दिखा दे तो हॉरिजॉन्टल लाइन देखिए हमारा ये है, क्योंकि देखिए एक टच हमारा यहां पर कर रहा है, दूसरा यहां पर कर रहा है, तीसरा यहां पर, चौथा यहां पर। जैसे कि मैं यहां पर हॉरिजॉन्टल लाइन आपको यहां पर ड्रॉ करना है तो आपको क्या करना है, इस पर आना है। इस पर आने के बाद में आपको हॉरिजॉन्टल लाइन का एक ऑप्शन दिखाई देगा और फिर उसके बाद में यहां पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आप देखेंगे यहां पर हॉरिजॉन्टल लाइन हो गया। ठीक उसी तरीके से जैसे मैंने बताया था कि जैसे ही trendline को मार्केट ब्रेकआउट करता है वैसे ही मार्केट जो है बहुत ही तेजी तरीके से मोमेंटम करता है और रैली करता है। और वैसे आप देखेंगे यहां पर भी एक trendline बन रही है जो मतलब कि हमेशा trendline बनती ही रहती है, आपको ड्रॉ करना पड़ता है। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा trendline कुछ इस टाइप में बनी है, इसको हम हॉरिजॉन्टल trendline बोलते हैं और इसको हम केवल trendline बोलते हैं। ये वाला जो है हमारा हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो हमारा यहाँ पर बना है। और फिर उसके बाद में देखिए यदि आप पांच मिनट के टाइम फ्रेम पर ड्रॉ करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर पांच मिनट जो है सेलेक्ट कर लेना पड़ेगा। सेलेक्ट करने के बाद में अब आपको यहाँ पर trendline draw करना है। जैसे कि अब देखिए पांच मिनट के टाइम फ्रेम पर मैं अपना trendline जो है ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। तो देखिए जैसे कि यहाँ पर देखेंगे, अब ये वाली trendline जो है मैं यहाँ पर ड्रॉ करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखेंगे सारे टचेस जो है यहाँ पर मिल रहे हैं। अभी देखो ये वाला जितना भी टच है, एक मिनट मैं आपको दिखाता हूँ ना, ये वाला पूरा जो टच आप देख रहे हो, ये यहाँ से ये जो टच देख रहे हो, अब देखो यहाँ से ये भी हमारा सपोर्ट लिया मार्केट, यहाँ से ऊपर गया, यहाँ से सपोर्ट लिया। ट्रेंडिंग मार्केट में हम सपोर्ट पर अपना ट्रेड ले सकते हैं। तो आप trendline, trendline जो है कुछ इस टाइप में ड्रॉ करते हो, जहां पर ज्यादातर पॉइंट्स मिल रहे हैं वहां पर हमें trendline को ड्रॉ करना पड़ता है। जैसे कि यहां पर भी देखो एक हमारा यहां पर ये ज्यादा टचेस मिल रहे हैं, तो अब हमें यहां पर कुछ इस टाइप में trendline जो है ड्रॉ करना पड़ता है। देखो एक बात मैं आपको बता दूं, हो सकता है मैं ये video में समझा रहा हूं तो आपको नहीं समझ में आ रहा होगा, लेकिन मैं आपको बता दूं आप जो है अपने मार्केट में जो है ऐसे ट्राई करिएगा तो आपको इजीली तरीके से समझ में आ जाएगा। फिर उसके बाद में यहां पर देखेंगे एक हमारा trendline यहां पर बन रहा था, ये यहां पर देखेंगे ये वाली हमारी trendline बन रही है। देखिए ऐसे ऐसे ही trendline हमारा ड्रॉ होता है, ऐसे बताते रहूंगा तो video बहुत ज्यादा बन, लंबा बन जाएगा। फिलहाल अभी ये video जो है लगभग साढ़े सात मिनट आठ मिनट की बन गई है, तो यही मैं आपको बता रहा हूँ trendline जो है आप कुछ इस टाइप में ड्रॉ कर सकते हो। बेसिकली ज्यादा ज्यादा मैं आपको ये बता दूं, trendline draw करने के लिए कुछ टूल्स जो ट्रेंड के trendline के टूल्स हैं उनको आप ऐड कर लीजिएगा। जैसे कि यहां पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर एक ऑप्शन दिखाई देगा, ये trendline का, यहां पर trendline को स्टार पर क्लिक कर देंगे तो यहां पर शो होने लगेगा। फिर उसके बाद में पैरेलल चैनल को, फिर देखो बेसिकली पैरेलल चैनल हम इसे बोलते हैं जब हमारा मार्केट जो है ऊपर से भी नीचे पैरेलल चल रहा है, मतलब सेम trendline draw कर रहा है, जो कि कुछ इस टाइप में आप देखोगे अगर मार्केट हमारा प्रॉपरली जो है कुछ इस टाइप में हमारा ड्रॉ करता है, यहाँ पर देखिए जैसे कि हमारा ये ड्रॉ किया है तो हम इसको पैरेलल चैनल बोलेंगे। पैरेलल चैनल को आप जब भी ड्रॉ करोगे तो पैरेलल चैनल जो है आपका कुछ इस टाइप में ड्रॉ होता है। जैसे कि यहाँ पर देखो पैरेलल चैनल मैं ड्रॉ कर रहा हूँ तो यहाँ पर देखोगे पैरेलल चैनल जो होता है हमारा ये जो ब्लू वाला ड्रॉ हुआ है तो पैरेलल चैनल, यानी कि इसी चैनल के अंदर हमारा मार्केट जो है मूव कर रहा है। जब यहाँ पर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देगा तब अच्छे तरीके से मार्केट हमारा मोमेंटम देगा और तभी हम यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर पाएंगे। तो यहाँ पर कुछ trendline टूल्स होते हैं जो आपको यहाँ पर से कुछ ऐड करके पहले से ही रख लेना है ताकि हमें बाद में ट्रेडिंग करने वक्त दिक्कत ना हो और हम जल्दी तरीके से trendline जो है ड्रॉ कर पाएं।